नमस्कार दोस्तों, I S hub पर आप सभी का स्वागत करता हूं। इस वीडियो पर हम बात करेंगे Marburg virus के बारे में। तो Marburg virus क्या है, Marburg virus कैसे फैलता है, क्या-क्या सिम्टम्स है और इसे कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पीडीएफ के लिए आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हैं टेलीग्राम चैनल पर। हाल ही में गिनी के कुछ हेल्थ ऑफिशियल के द्वारा कॉन्फर्म किया गया है देश में Marburg virus. तो वेस्ट अफ्रीका का ये फर्स्ट केस है। अब हम ओरिजिन के बारे में बात करते हैं। 1967 में Marburg लेबोरेटरी में फर्स्ट आइडेंटिफाई किया गया था Marburg virus. तो कैसे Marburg virus ट्रांसमिट होता है? Marburg virus ट्रांसमिट होता है फूड बैट्स के through. Human to human transmit हो सकता है कैसे? बॉडी फ्लूइड के थ्रू, ब्लड के थ्रू, सीमेन के थ्रू, यूरिन के थ्रू। अब हम बात करते हैं हेल्थ इफेक्ट के बारे में। तो Marburg virus similar to Ebola virus है। तो ebola virus के केस में क्या होता है? हेमोरेजिक फीवर होता है। Marburg virus के केस में भी हेमोरेजिक फीवर होता है और इसका फैटेलिटी रेट है 88%। सिम्टम्स क्या क्या है? डायरिया है, वोमिटिंग है, हेडेक है, मसल पेन है, high fever, fatigue, cramping, abdominal pain. Advance symptom क्या क्या है? एडवांस सिम्टम है jaundice, pancreatic inflammation, multi organ failure, severe weight loss. अब हम बात करते हैं क्योर के बारे में। Currently there is no cure for this disease. तो प्रिवेंशन क्या क्या है? फर्स्ट तो देखिए जो प्रोटेक्टिव गियर है, प्रोटेक्टिव गियर पहनना चाहिए। जो हेल्थ ऑफिशियल है उनको प्रोटेक्टिव गियर सप्लाई करना चाहिए। इसके साथ ही साथ जो व्यक्ति Marburg virus से पीड़ित है उनको अवॉइड करना चाहिए और फूड बैट्स को अवॉइड करना चाहिए। आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। यह एंड ऑफ this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you.